कपल ने कूड़े के ढेर के बीच मनाई शादी की सालगिरह, हैरान कर देगी वजह, तारांकन। उत्तर प्रदेश में आगरा शहर के नगला काली इलाके में सड़क पर गंदगी और कूड़े के ढेर के बीच एक कपल ने दूल्हा दुल्हन के वेश में अपनी सत्रहवीं शादी की सालगिरह मनाई। उत्तर प्रदेश में आगरा आगरा शहर के नगला काली इलाके में सड़क पर गंदगी और कूड़े के ढेर के बीच एक कपल ने दूल्हा दुल्हन के वेश में अपनी सत्रहवीं शादी की सालगिरह मनाई। कपल ने ऐसा जिला प्रशासन का ध्यान गंदगी और कूड़े के ढेर की ओर आकर्षित करने के लिए किया। कपल ने एक दूसरे को मालाएँ पहनाई, जबकि स्थानीय निवासियों ने हाथों में तख्तियाँ ले रखी थीं। इन तख्तियों पर अगर सड़क और नाली का निर्माण ठीक से नहीं किया गया तो वे वोट नहीं देंगे, लिखा था। दूल्हा दुल्हन के वेश में कूड़े के ढेर के बीच मनाई शादी की सालगिरह, कारण जानकर। समस्या पंद्रह साल से बनी हुई है। स्थानीय लोगों के मुताबिक समस्या पंद्रह साल से बनी हुई है, लेकिन पिछले आठ महीनों में सड़क गंदे नाले में तब्दील हो गई है। इससे इलाके के लोगों का निकलना मुश्किल हो गया है। इस सड़क से तीस से ज्यादा कॉलोनियों के लोग आते जाते हैं। गंदगी के कारण स्थानीय लोगों को अब दो किलोमीटर का चक्कर लगाना पड़ रहा है। इलाके की एक दर्जन कॉलोनीज के बाहर विकास नहीं तो वोट नहीं के पोस्टर भी चिपकाए गए, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। दूल्हा दुल्हन के वेश में कूड़े के ढेर के बीच मनाई शादी की सालगिरह, कारण जानकर। निवासियों के शिकायत करने के बावजूद जनप्रतिनिधियों ने कोई कार्रवाई नहीं की। इसलिए भगवान शर्मा ने अपनी पत्नी उमा शर्मा के साथ इस अनोखे विरोध प्रदर्शन का फैसला किया। भगवान शर्मा ने कहा कि बीते पंद्रह सालों से हम लगातार प्रयास कर रहे हैं। हम सभी जनप्रतिनिधियों और संबंधित अधिकारियों के पास गए। कोई कार्रवाई नहीं होने पर हमें इस तरह से विरोध करने के लिए मजबूर होना पड़ा। उमा शर्मा ने कहा कि विरोध इस मुद्दे को बड़े स्तर पर उजागर करने के लिए है।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।